श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे तुला राशि के बारे में। तुला राशि वाले लोगों के लिए सबसे बड़ी जानकारी, ऐसी जानकारी जिससे आपको जीवन भर सुख प्राप्त होगा, आपको लाभ प्राप्त होगा, धन प्राप्त होगा, साथ में आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। साथ में बात करेंगे करोड़पति बनने का महायोग। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें, आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। तो मनुष्य के संपूर्ण जीवन के बारे में, जैसे कि पढ़ाई से लेके नौकरी से लेके व्यापार से लेके विवाह से लेके संतान से लेके प्रेम विवाह से लेके धन से लेके सुख शांति से लेके फेमस से लेके आदर सम्मान से लेके आपका स्वभाव कैसा रहेगा और आपके लिए विशेष उपाय, ऐसा उपाय जिससे आपको जीवन भर सुख प्राप्त होगा, लाभ प्राप्त होगा, धन प्राप्त होगा। तो आप यहाँ वीडियो पूरी देखें और विशेष लाभ उठाइए। तो सर्वप्रथम बात करते हैं तुला राशि के स्वामी शुक्र ग्रह है। तो शुक्र ग्रह आपके राशि स्वामी है, जिस कारण आप पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है शुक्र ग्रह का। तो आपने हमेशा यानी कि प्रतिदिन शुक्र ग्रह को मजबूत करना है। मजबूत कब होंगे? जब आप उपाय करोगे शुक्र ग्रह का। तो आपको जीवन भर सुख प्राप्त होगा, लाभ प्राप्त होगा, धन प्राप्त होगा, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। तो शुभ ग्रह है शुक्र ग्रह, जिससे आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। शुक्र ग्रह को गुरु का पद प्राप्त है। गुरु यानी कि जो शुक्र ग्रह है वो है गुरु शुक्राचार्य, यानी दैत्य गुरु शुक्राचार्य, ठीक है। तो दैत्य गुरु शुक्राचार्य बहुत ही शक्तिशाली गुरु है। उनको अनेकों प्रकार के मंत्र और तंत्र प्राप्त है, अनेकों प्रकार की सिद्धि प्राप्त है। यहाँ तक कि जो भगवान शिव को प्राप्त है संजीवनी बूटी, यानी कि कोई मनुष्य कोई राक्षस अगर मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं तो तुरंत गुरु शुक्राचार्य उनको पुनः जीवित कर लेते हैं। तो इतनी बड़ी शक्ति है, इतना बड़ा मंत्र है गुरु शुक्राचार्य के, के पास। तो शुक्र यानी सुख के कारक है। शुक्र ग्रह ही फेमस करते हैं मनुष्य को, चाहे किसी भी क्षेत्र में। आजकल आप देखते हो यूट्यूब चल रहा है, जो हम चैनल बना रहे हैं, अगर आपकी जन्म कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत है तो आपको इतना फेमस कर देंगे दुनिया में कि आपको हर कोई पहचानेगा, आपके पास धन आएगा, आपका व्यापार, ये भी व्यापार हुआ, ठीक है, तो आपका व्यापार भी बहुत अच्छा रहेगा। आपके पास अनेकों प्रकार के वाहन की प्राप्ति होगी, भवन की प्राप्ति होगी, धन की प्राप्ति होगी, यानी सारे कुछ शुक्र ग्रह देते हैं।
तो शुक्र ग्रह बहुत ही शुभ ग्रह माने जाते हैं और शुक्र ग्रह में चंद्रमा ग्रह बैठे रहते हैं, यानी शुक्र के साथ चंद्रमा बैठे हैं, जिस कारण से तुला राशि बनती है। तो चंद्रमा और शुक्र ग्रह की एक साथ युति बहुत अच्छा लाभ आपको प्रदान होते हैं, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। पढ़ाई से पढ़ाई से लेके नौकरी से लेके भी आपको अच्छा रहता है, व्यापार में भी अच्छा रहता है, विवाह में आ, विवाह भी तुरंत आपका जल्दी ही संपन्न होता है, ठीक है। वही बात करें संतान में भी कोई परेशानी नहीं होती है, प्रेम विवाह ज़्यादा प्रतिशत में होते हैं। धन आपके पास बहुत अच्छा रहता है, सुख शांति अच्छा रहता है, फेमस आप होते हो, आज सम्मान भी आपको मिलता है, आपका स्वभाव भी अच्छा रहता है। तो आपने विशेष उपाय करने हैं और महायोग के बारे में बात करेंगे जो कि करोड़पति बनने का। तो यहाँ पे मैंने जैसे कुंडली बना रखी है, तो हमारे सत्ताईस नक्षत्र होते हैं जिसमें कि बारह राशि होती है और नौ ग्रह होते हैं, ठीक है। तो ये जो जन्म कुंडली बनती है ये बारह राशियों के अनुसार बनती है, ठीक है। जैसे मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, ठीक है। तो शुक्र ग्रह का भी घर होता है, जैसे कि वृषभ राशि, दूसरी राशि और सातवीं राशि यानी कि तुला राशि। तो शुक्र ग्रह का अपना घर है, अपने घर में बैठेंगे, जैसे कि यहाँ पर बैठे हैं शुक्र, ठीक है। तो यहाँ पे दो लिखा होगा या सात अंक लिखा होगा, तो यानी कि शुक्र ग्रह अपने घर में बैठे हैं, तो आपको बहुत अच्छे लाभ देंगे। अपने घर में बैठने से आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। जैसे आप अपने घर में होते हो तो आपको सारी वस्तु उपलब्ध उपलब्ध होती है अपने घर में। जब चाहे आप जल पी सकते हो, जब चाहे आप भोजन बना सकते हो, भोजन खा सकते हो, ग्रहण कर सकते हो। तो वैसे ही इसमें सारी चीज़ें उपलब्ध देते हैं शुक्र ग्रह। इसमें भी और अच्छा है, जैसे कि शुक्र ग्रह अगर मीन राशि में बैठे हैं बारह अंक में, तो मीन राशि यानी कि देवगुरु बृहस्पति के घर में बैठे हैं, तो शुक्र ग्रह ग्रह यहाँ पे उच्च हो जाते हैं। जो बारह अंक होते हैं ना, बारह अंक, वहाँ पर शुक्र ग्रह उच्च के हो जाते हैं, तो अनेकों प्रकार के लाभ प्रदान करते हैं आपको शुक्र ग्रह। ये जैसे कि बारह घर है, ठीक है। तो शुक्र ग्रह हम फिलहाल मैं आपको तीन ग्रह, तीन भाव के बारे में बताऊंगा। अगर आपको पूरी जानकारी प्राप्त करनी है तो मैं एक वीडियो और बना सकता हूँ, इसमें ये लंबी हो जाएगी। तो शुक्र ग्रह लगन यानी कि प्रथम घर माना जाता है, यहाँ पे बारह लिखा होगा, पर रहेगा पहला ही घर, ठीक है। तो यहाँ पे बारह अंक में अगर शुक्र ग्रह बैठे हैं तो आपको हर चीज़ यानी हर सुविधा उपलब्ध होगी। आप फेमस हो गए, आपके पास वाहन, भवन, गाड़ी इत्यादि रहेगी। वहीं बात करेंगे शुक्र ग्रह चतुर्थ भाव में, यहाँ पे ये चौथा घर है, तो शुक्र ग्रह बैठे हैं और बारह अंक है, तो समझ सकते हो आप करोड़पति बन जाओगे। आप करोड़पति पहले से होंगे और भी आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। आपके पास अनेकों प्रकार के वाहन, अनेकों प्रकार की गाड़ी, भवन सब कुछ रहेगा आपके पास। न जाने कितना धन रहेगा आपके पास। आप फेमस होते हो, आपको घूमना पसंद है, आप हर क्षेत्र में फेमस होते हो, ठीक है। वहीं शुक्र ग्रह अगर कर्म भाव में बैठे हैं बारह अंक में, तो ये कर्म भाव यहाँ यहाँ पर भी बैठे होंगे तो आपका व्यापार से लेके धन से लेके वाहन से लेके भवन से लेके आपके पास, यानी कि आप करोड़पति रहते हो, ठीक है। लखपति नहीं करोड़पति, अरबपति भी आप बन सकते हो, ठीक है। तो आपको सारे वस्तु उपलब्ध रहती है, आपकी हर मनोकामना पूर्ण करते हैं शुक्र ग्रह। परंतु अगर शुक्र ग्रह छह अंक में बैठे हो, चाहे यहाँ पर छह अंक लिखा हो, छह अंक इस तरीके से लिखा होगा, ठीक है, छह अंक इस, इस तरीके से, तो ये हुआ कन्या राशि, छह अंक यानी कन्या राशि। अगर इस अंक में बैठे हैं शुक्र ग्रह तो समझ सकते हो आपको लाभ नहीं मिलेगा। चाहे शुक्र ग्रह लगन में बैठे, चाहे यहाँ पे बैठे, चाहे यहाँ पे बैठे, आपको बिल्कुल भी लाभ प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि नीच राशि में बैठे हैं, आपको अच्छा लाभ नहीं दे पाएंगे। परंतु अगर आप उपाय करते हो, मेहनत करते हो, तो जरूर आपको लाभ प्राप्त होगा। शुक्र ग्रह भी लाभ देंगे और अन्य ग्रह भी आपको लाभ देंगे। जैसे कि आपने माता पिताजी की सेवा करनी है, उनका आशीर्वाद प्राप्त करना है, उनका आदर सम्मान करना, अपने से बड़ों बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद प्राप्त करना है, सेवा प्राप्त करनी है, ठीक है, सेवा करें उनकी और आशीर्वाद प्राप्त करें। आपने अगर शादीशुदा हो तो पति पत्नी एक दूसरे का आदर सम्मान करे, सबका आदर सम्मान करे। सबका आदर सम्मान करने से ग्रह मजबूत होते हैं, अच्छे लाभ प्राप्त होते हैं। आपने गौ माता की सेवा करनी है, प्रथम रोटी गौ माता को जरूर खिलाए, चाहे उसमें आप मिश्री डालो, चाहे आप गुड़ डालो, चाहे आप उसमें ऐसी मतलब सिंपल खिला सकते हो, ठीक है। तो गौ माता की सेवा जरूर करें शुक्रवार के दिन, वैसे प्रतिदिन करना चाहिए, विशेष रूप से शुक्रवार के दिन आपने करना है, ठीक है। तो आपने प्रतिदिन उपाय करने हैं, सूर्योदय से पहले उठना है, सूर्य देवता को जल चढ़ाना है, अपने से बड़ों का आदर सम्मान करना है, घर में साफ सफाई करनी है और घर में आपने धूप दीप प्रज्वलित करके पंच देवता से लेके जितने भी आपको ध्यान रहते हैं सबका ध्यान करें। आपने इष्ट कुल देवता का ध्यान करें, शुक्र ग्रह का जाप जरूर करें प्रतिदिन, आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। और शुक्र ग्रह का आपने दान जरूर कराना है, क्योंकि दान करने से शुक्र ग्रह मजबूत होते हैं। तो आपने शुक्रवार के दिन।